हलो जो टुदेभी वीली स्टर्व लीम्हें वीली ब्रीजिन क्लास है स्टुने इलाइवन्न क्लास बालाजी । चैप्टर थर्ड इस्टर्थ गविए थे बाऊ-धर अब ब्रायो फाइट इसे आर डिवाइड इंटु तू ग्रॉप में डिवाइड किया जाता है लिवरबर्ट और मॉश्यूूचों पर इच अब देखें क्या होता है यह पर उस्ट। जेडी है वी टाउर्ट वहां पर ग्रो थे होते हैं जो इरिया मॉश्यू जो यहां इरिया होता है saddy, छायाधार एरिया होता है ऐसी जगे पर ये growth होते है तो the liver birds grows usually in moist saddy habitats काहा पर जो liver birds होता है moist and saddy habitats में growth होता है such as bank of streams जैसे किसी नदी का किनारा Marse ground, दलडल वाला ground, damp soil मिट्टी के अंदर बार्क ओफ ट्रीज पेड़ की छाल पर एंड डीप इंदा बुड या लकडी के अंदर ठीक है यहां पर लिवर वर्ट्स जो हैं ग्रोह होते हैं कहां कहां ग्रोह हो सकते हैं बैंक्स ओफ स्ट्रीम्स किसी नदी के धारा में नदी के किनारे मार्सी ग्राउंड दलदल वाली एरिया पर डैम स्वाइल मिट्टी वाली जगे पर बार्क ओफ ट्रीज पेड़ के ऊपर छाल पर एंड डीप इंदा बुड लकडी के अंदर यह ग्रोह हो सकते हैं और लिवर रच़त ब्रद इस थैलॉइड जो लिवर बर्टो की प्लांट बोडी होती है जैट इस दा है लंग विल्वर बोड़ है कैसी होती है थैलॉइड बasis होती होती है को पर आफ यह थाइज इग्जांपल आफ युकीन मरकेंसिया मरकेंसिया। इस एक्जांपल फुल पर लिवर बढे। इंड अबाई उन्यौजम आफ इयुजमल के अंद की नवैसरे श् contributors ओ dud को न देट उन्ध रिआर carbon plant body of liver birds is thaloid, plant body जो होती हो थaloid होती है, and example of liver birds is the mercantia, so this is the liver birds, okay, biofights divided two group, liver birds and muscles, so I have told you about the liver birds, enough for today, thank you.